कहते हैं कि इंसान को उसकी करनी का फल इसी जन्म में मिल जाता है और यकीन मानिए मिलता है। आपको सरबजीत सिंह का नाम पता होगा। 1990 के दशक में एक दिन क्या होता है कि वो ड्रिंक करके अपने गांव से निकलते हैं और पाकिस्तान पहुंच जाते हैं। पाकिस्तान में उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तार करके उन पर बहुत सारे अत्याचार किए जाते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में पाकिस्तान में एक बम विस्फोट हुआ था। वहाँ पर मंजीत सिंह नाम के एक व्यक्ति की तलाश पाकिस्तान की पुलिस कर रही थी और गलत आइडेंटिटी दिखाकर सरबजीत को उसकी जगह ये लोग अरेस्ट कर लेते हैं। और हालांकि किसी को पता ही नहीं रहता कि जो सरबजीत हैं वो गए कहाँ पर, और ना ही पाकिस्तान की ओर से कोई कम्युनिकेशन बनाया जाता है उनके परिवार से या भारत सरकार से कि आपके एक आदमी को हमने यहाँ पर अरेस्ट किया हुआ है। हाँ, उनको जेल में बंद कर दिया गया था और बदस्तूर जो कि पाकिस्तान कर सकता है वही वह कर रहा था कि भीषण अत्याचार उन पर किए जा रहे थे। वहाँ से पाकिस्तान की जेल से एक आदमी रिहा होता है, वो भारतीय होता है। वो जब पहुँचता है सरबजीत के गांव तो वो बताता है कि एक ऐसे केस में सरबजीत को गिरफ्तार कर लिया गया है पाकिस्तान में जिसमें वो शामिल थे ही नहीं, मतलब गलत पहचान के आधार पर उनकी गिरफ्तारी कर ली गई थी और फिर उन पर जो है बहुत सारे अत्याचार और जुल्म किए जा रहे थे। फ़िलहाल जो भारत के लोग थे, भारत सरकार ने भी प्रयास किया और उनके परिवार के लोगों ने भी प्रयास किया और अंततः जो उनकी बहन थी वो मिल भी पाती हैं अपने भाई से, लेकिन तब तक उनकी हालत बहुत ही बुरी हो चुकी थी। एक पत्र उनका आया था, उसके बारे में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि भारतीय नागरिक sarbjeet pakistan के कोट लखपत जेल में रहते हुए भारत भेजी अपनी चिट्ठी में लिखा था उन्होंने कि मुझे पिछले दो महीनों से खाने में कुछ मिला कर दिया जा रहा है, इसे खाने से मेरा शरीर गलता जा रहा है, मेरे बाएं हाथ में बहुत दर्द हो रहा है और दाहिना पैर लगातार कमजोर कमज़ोर होता जा रहा है। खाना जहर जैसा है, इसे ना तो खाना संभव है ना खाने के बाद पचाना संभव है। सरबजीत ने यह चिट्ठी तब लिखी थी जब लाहौर के कोट लखपत जेल में दर्द बर्दाश्त से बाहर हो गया था, लेकिन जेल अफसरों का कसाई से भी बदतर व्यवहार जो था वो जारी था। सरबजीत ने जेल में धीमा जहर देने की आशंका जताते हुए लिखा था कि जब भी मेरा दर्द बर्दाश्त से बाहर होता है और मैं जेल अधिकारियों से दर्द की दवा मांगता हूं तो मेरा मजाक उड़ाया जाता है, मुझे पागल ठहराने की पूरी कोशिश की जाती है, मुझे एकांत कोठरी में डाल दिया गया है, मेरे लिए रिहाई का एक दिन भी इंतजार करना मुश्किल हो गया है।
तो यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे, सरबजीत जो थे वो एक गरीब किसान थे और उनकी जो गिरफ्तारी हुई थी वो गलत पहचान की वजह से हुई थी। 28 अगस्त 1990 की रात में बुरी तरह शराब के नशे में उद्धत थे और चलते हुए बॉर्डर से काफ़ी आगे निकल गए थे। जब बॉर्डर पर उन्हें पकड़ा गया तो बहुत ही बेरहमी से पीटा गया और उन्हें यह भी पता नहीं चला था कि उन्हें मार कौन रहा है। सरबजीत सिंह भारत पाकिस्तान सीमा पर बसे तरन तारन जिले के भीखीविंड गांव के रहने वाले किसान थे। 30 अगस्त 1990 को वो अनजाने में पाकिस्तान सीमा में पहुंच गए थे। तब उनकी उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, मात्र वो 26 साल के थे। तो फिलहाल फ्रेंड्स, पाकिस्तान के लाहौर में अंडरवर्ल्ड डॉन अमीर सरफराज की अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर हत्या कर दी है। अमीर कोट लखपत जेल वही है जिसने आईएसआई के इशारे पर पाकिस्तान की जेल में बंद भारतीय नागरिक सरबजीत की हत्या कर दी थी। पाकिस्तान की कोट लखपत जेल में अमीर सरफराज ने सरबजीत को बहुत ही बुरी तरीके से तड़पा तड़पा कर मारा था, बहुत पिटाई की थी और पॉलीथीन से उनका चेहरा जो था वो बांध दिया था। मतलब दर्द की वो इंतहा इस निर्दोष भारतीय नागरिक ने महसूस की जो कि शायद रूह को कपा दे। ये निश्चित रूप से फ्रस्ट्रेटेड लोगों का काम होता है, जब वो कुछ नहीं कर पाते हैं तो असहाय लोगों पर अपनी ताकत दिखाते हैं। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई के कहने पर अमीर ने सरबजीत को तड़पा तड़पा कर मारा था और अंततः मौत उसके भी हिस्से में आई। तो खबर ये आ रही है कि ये जो अमीर सरफराज है, तस्वीर आप देख रहे होंगे, इसको ये एक पाकिस्तानी अंडरवर्ल्ड डॉन है और इसको जो है कुछ अज्ञात हमलावरों ने गोली मारकर इसकी हत्या कर दी है। इंसान जैसा करता है उसको वैसा भरना ही पड़ता है।